A very good evening to all my dear friends. आज मैं आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर के आया हूँ, जिसका नाम है घोड़े के बारे में रोचक तथ्य। और जहाँ पर एक तथ्य जो मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगा वो है कि आखिर दूल्हा घोड़ी पर ही क्यों बैठता है। तो चलिए सुनते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं कि घोड़ों को उसके लिंग के आधार पर अलग-अलग नामों से पुकारा जाता है। मादा जो घोड़ा है उसको मेयर कहा जाता है, जबकि जो नर घोड़ा है उसको स्टैलियन कहा जाता है। घोड़े के जो बच्चे हैं उनको भी अलग-अलग नामों से बुलाया जाता है। नर बच्चे को कॉल्ट और मादा जो बच्चा होता है उसको फिलीज कहा जाता है। मानव शरीर में जहाँ 206 हड्डियाँ होती हैं, वहीं घोड़े में 205 हड्डियाँ होती हैं। इसके बाद आते हैं कि पारंपरिक रूप से ये घुड़नाल क्या होता है। तो घोड़े के ऊपर रखकर चलाए जाने वाली जो तोप होती है उसको घुड़नाल कहते हैं। और इसी प्रकार से जो ऊँट की पीठ पर तोप चला जाती है उसको सतुरनाल, और हाथी की पीठ पर जो रखकर तोप चलाई जाती है उसको गजनाल कहते हैं। वास्तुशास्त्र में दौड़ते हुए जो घोड़े हैं ऊर्जा, शक्ति और तरक्की का प्रतीक माने जाते हैं। घोड़े के जो प्रत्येक कान है उसमें 16 मांसपेशियाँ होती हैं, जिससे इसे वे 180 डिग्री तक घुमा सकते हैं। एक घोड़े के दिल का जो वजन है वो लगभग 4 से 5 किलो तक होता है। अब मान्यताओं के अनुसार आते हैं कि जो दूल्हा घोड़ी पर ही क्यों बैठता है, तो मान्यता है इसके पीछे कि घोड़ी बुद्धिमान, दक्ष और चालाक जानवर है। इस पर केवल स्वस्थ व्यक्ति ही सवारी कर सकता है। घोड़ी की बागडोर को संभाल कर रखना इस बात का प्रतीक है कि दूल्हा परिवार की डोर को संभालने में अब सक्षम हो चला है। यही कारण है कि शादी के वक्त दूल्हे को घोड़ी पर बैठाया जाता है। दूसरा जो प्रश्न आता है वो है कि घोड़ा ज़्यादा देर तक क्यों नहीं बैठ पाता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, बैठने की स्थिति में शरीर का पूरा भार गर्दन और पेट के मध्य के भाग पर आ जाता है, जो उसके श्वसन तंत्र पर दबाव डालता है और श्वास लेने में उसको कठिनाई का अनुभव होता है और हवा ठीक तरह से फेफड़ों तक नहीं पहुंच पाती, इसलिए कुछ ही देर में वह उठ खड़ा होता है। मेरे प्यारे दोस्तों, आपको मेरे द्वारा ये दी गई जानकारी कैसे लगी कमेंट बॉक्स में आप अवश्य बताएं और इसी प्रकार के रोचक तथ्य की जानकारी प्राप्त करने के लिए मेरे चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। Thanks for watching.